नमस्कार, स्वागत है आपका Dream Talents की नई वीडियो पे। हम आपके लिए पेश करने जा रहे हैं एक नई series rivers of Himachal Pradesh. नदियाँ हिमाचल प्रदेश को न केवल एक अद्भुत सुंदरता देती हैं, बल्कि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है यहाँ के लोगों के लिए, यहाँ की गवर्नमेंट के लिए इनकम जनरेशन का। आज हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की प्रमुख नदियों में से एक ब्यास नदी के बारे में। ब्यास नदी ब्यास कुंड से इसका सोर्स है, जो कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। फिर ये नदी मंडी डिस्ट्रिक्ट एंटर करती है, कांगड़ा, और फिर फाइनली पंजाब एंटर करती है। इस नदी में घर है कुछ डॉल्फिन्स का। समुद्र तल से 4361 मीटर ऊपर इस नदी की शुरुआत ऋषि वेद व्यास ने व्यास कुंड से की थी। बहुत ही दिलचस्प कहानी है इस नदी के पीछे। कहते हैं वेद व्यास से पहले इस नदी का नाम सरस्वती हुआ करता था। ऋषि वशिष्ठ, जो कि वेद व्यास जी के दादाजी थे, उन्होंने अपनी जान देने की कोशिश की थी। यहाँ अपने आप को रस्सियों से बांध के वो इस नदी में कूद गए थे। फिर क्या था, नदी ने इन्हें मारने से साफ इनकार कर दिया। नदी ने अपना फॉर्म बदल लिया, वो एक रेत का टीला बन गई और रस्सियां टूटने लगी। इस वजह से ऋषि वशिष्ठ ने इस नदी का नाम विपासा रख दिया। विपासा का अर्थ है कॉर्ड ब्रेकर, यानी कि जिसे बांध कर ना रखा जा सके, बंधन मुक्त। उसके बाद ऋषि वशिष्ठ यहीं रहने लगे। उन्होंने यहाँ पे एक छोटी सी कुटिया बना ली। आज भी ऋषि वशिष्ठ के नाम पे यहाँ पे एक छोटी सी विलेज है। वशिष्ठ ब्रह्म ऋषि टेम्पल आपको यहाँ देखने को मिलेगा। ऋग्वेद में भी विपासा का वर्णन है। जब अलेक्जेंडर यहाँ आए थे हमला करने के लिए, तो वो इस नदी को पार नहीं कर सके थे। उन्होंने इस नदी का नाम हाइफेसिस रख दिया। तो अब हम जानते हैं ब्यास के तीन और नाम, रिवर विपासा, सरस्वती और हाइफेसिस। अलेक्जेंडर जब भारत में इन्वेजन कर रहे थे 326 बीसी में, तो रिवर ब्यास पे वो और उनकी आर्मी यहाँ पहुंची और उन्होंने रिवर ब्यास को क्रॉस करने के लिए मना कर दिया। सिपाहियों ने बगावत कर दी। तो ये बगावत देखकर अलेक्जेंडर ने अपने आप को एक तंबू में तीन दिन के लिए बंद कर दिया। परंतु फिर भी वो बगावत जब उन्होंने देखा कि बंद नहीं हो रही है, तो उन्होंने हार मान ली और अपना कॉन्क्वेस्ट वहीं पर ही रोक दिया। ब्यास रिवर की लेंथ हिमाचल प्रदेश में 470 किलोमीटर है, जिसके बाद वो रिवर सतलुज में मिल जाती है पंजाब में।
इस नदी पे दो बहुत ही महत्वपूर्ण हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स हैं, पहला पोंग डैम और दूसरा पंडोह डैम। पोंग डैम 1974 में शुरू किया गया था और पंडोह 1977 में। इनिशियली सिर्फ इसे जो है इरिगेशन पर्पस के लिए शुरू किया गया था, बाद में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन भी इससे होने लगी। पोंग डैम जो है 360 मेगावाट शुरू किया गया था कैपेसिटी से, सिक्स टरबाइन से, जो कि अपग्रेड कर दिया गया है 396 मेगावाट्स को। जबकि ये जो पंडोह डैम है ये 990 मेगावाट बिजली प्रोड्यूस करता है दहर पावर स्टेशन में। ये पावर स्टेशन सतलुज रिवर और ब्यास रिवर को कनेक्ट भी करता है। सतलुज और ब्यास के इस कॉन्फ्लुएंस पे हैरिके बैरेज बनवाया गया, जो कि पानी को डाइवर्ट करता है इरिगेशन पर्पस के लिए। ये पानी राजस्थान और पंजाब के एरियाज में दिया जाता है। ब्यास नदी का कोर्स कुछ ऐसा है। ये रोहतांग पास से शुरू होती है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में ब्यास कुंड से, फिर ये मंडी डिस्ट्रिक्ट एंटर करती है और संधोल में कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट। फिर ये एंटर करती है होशियारपुर डिस्ट्रिक्ट और जलंधर से होकर के अमृतसर और कपूरथला में एक बाउंड्री ड्रॉ करती है। कपूरथला डिस्ट्रिक्ट में ये सतलुज रिवर से मिल जाती है सात चार सौ सत्तर किलोमीटर की लंबी दौड़ के बाद। इसकी मेजर ट्रिब्यूटरीज है बेन, बानगंगा, लूनी और उहाल रिवर। फिर ये पंजाब पाकिस्तान में पहुँच जाती है, जहाँ ये चेनाब से मिल जाती है उच, जो कि बहवालपुर से नज़दीक है। फिर ये पंजनाड रिवर बन जाती है और फिर इंडस रिवर में मिल जाती है मिथानकोट में। ब्यास रिवर को भारत को एलोकेट किया गया है इंडस वाटर ट्रीटी के अंडर। ये ट्रीटी भारत और पाकिस्तान के बीच में हुई थी, जिसमें ब्यास और सतलुज रिवर को आपस में बांटने का निर्णय लिया गया था। धन्यवाद। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि हम जो भी नई वीडियो डालें आपको फट से वो दिख जाए।